Hi friend, welcome back to my channel और मैं हूँ Sakhi garden. तो आज फिर मैं आपके पास एक न्यू वीडियो के साथ आई हूँ। तो ये देखिए, ये है तिपतिया घास। इसे तो आप सभी लोग जानते ही होंगे। अगर ये एक बार अपने गार्डन में आ जाए तो फिर गार्डन से जाने का नाम नहीं लेती है। और इसे आप कैसे भी ग्रो कर सकते हैं, या आप कहीं से भी एक दो ऐसी प्लांट छोटा सा लेके आए अपने गार्डन में डाल दें तो भी बहुत सा हो जाता है ये। या फिर इसे सीड से ग्रो कर लें, क्योंकि इसमें येलो कलर की फ्लावरिंग भी होती है और सीड बहुत प्यारे होते हैं। अच्छा, वो सीड से बहुत सी बीमारियाँ भी दूर होती हैं, क्योंकि इसके बेनिफिट बहुत ज़्यादा ही हैं। ये तो अपने गार्डन की शोभा तो बढ़ाती है, साथ में हमारे जो शरीर में बहुत सी ऐसी बीमारियाँ हैं, और आजकल तो हंड्रेड में करीब नाइन्टी नाइन परसेंट ऐसी बीमारियाँ हो रही हैं जो इससे दूर हो जाएंगी, इस प्लांट से। तो वो मैं आपको बेनिफिट बताऊंगी। तो ठीक है फ्रेंड, अगर आपको Sakhi garden की गार्डन पसंद आती है तो Sakhi garden चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को फुल वॉच करा करें, क्योंकि मैं किसी की वीडियो पे जाती हूँ तो मैं उसको फुल वॉचिंग देती हूँ। अगर किसी का मोनो है तो मैं बिड ऐड के देखती हूँ, ऐसे उसको परेशानी यानी कोई भी प्रॉब्लम मैं नहीं क्रिएट करती हूँ। तो अगर किसी को देखना है तो मन से देखो, नहीं देखना है तो बिल्कुल उसकी वीडियो मत जाओ। तो ठीक है फ्रेंड, अब आप मैं आपको बताती हूँ इसके बेनिफिट। तो इसके बेनिफिट हैं, ये तिपतिया घास खाने में खट्टी होती है, तो इसकी आप चटनी बना के खाएँ, डेली खाएँ, तो बहुत सी बीमारियाँ तो ऐसी दूर हो जाएंगी। और आजकल मैंने देखा है हर किसी लेडीज़ में फेस पे स्पॉट पड़ जाते हैं, blackheads हो जाते हैं, जैसे किसी की नींद पूरी नहीं होती है या किसी की विटामिन सी की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, तो इसका आप पेस्ट बनाएं और पेस्ट बना के आप फेस पैक लगाएं। उससे क्या होगा, आप लगातार यानी करीब एक वीक में आप तीन बार इसको लगा लें तो एक महीने के अंदर में आपकी जो झाइयाँ हैं और जो जैसे आपके blackheads हो जाते हैं वो सारे आपके दूर हो जाएंगे। और नशे के लिए तो ये सोने पे सुहागा है, जो आजकल करीब 99% लोग नशे के आदी हो चुके हैं। तो इसको आप डेली चटनी बना के खाएं, इसका जूस बना के लें, इसकी सब्जी बना के खाएं, इसको कैसे भी आप खाने में प्रयोग कर सकते हैं। आप सलाद भी इसका खा सकते हैं। हाँ, अगर आपके गार्डन में बहुत ज़्यादा है और आप ये सोचें अब तो ये ख़त्म हो जाएगी, तो ये ख़त्म नहीं होती है। एक बार बस गार्डन में आने की ज़रूरत है, तो ये हमेशा आपके गार्डन में रहती है। उसके बावजूद भी इसको आप निकालें, निकाल करके आप छाया में सुखा के रख लें, किसी जार में भर के रख लें, डेली अपना उसी की चटनी बना के खाते रहें। तो धीरे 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 कैसा भी नशा करने वाला इंसान होगा, जैसे कि आजकल है चरस है, गांजा है, इसमें क्या है, दारू है, स्मोक करते हैं, बीड़ी पीते हैं, गुटखा खाते हैं, Kaisa bhi Nasha Ho, ये आपका जड़ से ख़त्म कर देगा। लोग तो बहुत परेशान होते हैं, नशा मुक्ति केंद्र में जाते हैं, छः छः महीने एक एक साल तक रहते हैं, बहुत सी जो है ना मेडिसिन लेते हैं और ठीक नहीं हो पाते हैं। बट इसको लेने से इसको बट आपने लेना पड़ेगा छः महीने लगातार। तो ठीक है फ्रेंड, आपको फिर मैं मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ, नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल करें और Sakhi garden को इजाज़त दें। फिर मिलूँगी आपके साथ एक नई वीडियो के साथ। Bye, take care.